हेलो इस्टुडेंट्स क्या आपको भी एडवाइज और एडवाइज में डिफ्रेंस नहीं पता है क्योंकि दोनों में बहुत ही छोटा सा डिफ्रेंस है ADVICE, ADVICE दोनों का ही अर्थ होता है सलाह देना, नसीहत देना लिखिन दोनों का यूज में बहुत बड़ा डिफरेंस है और ये 12th, 9 से लिखे 12th वालों के लिए भी जरूरी है होमोफोन्स आपके एकजाम में आते हैं तो आपको भी ये पढ़ना जरूरी है लोगे तो चली देखते हैं ADVICE ADVICE सबसे पहला डिफरेंस क्या है यह जो ADVICE है यह नाउन इसकार्थ भी होता है सलाह देना, मैंने लिखा नहीं है सलाह होता है, ठेक यह देना निसला, तो ADVICE यह नाउन है और इस यह कहा है ADVICE, इजिवर और यह वर्व है ADVICE means Suggestion about what one should do, ADVICE का हम लोग तव यूज करते हैं जब आपको कोई Suggestion दे, आपको कोई मतलब यह एडवाइस दे ठीक है, Suggestion दे कि आपको क्या करना चाहिए किस कंडिशन में माली जी कोई आप माली जी एकजाम में आप फेल हो चुके हो, बहुत ज़्यदा disappointed हो गया हो, तो कोई आपको ADVICE नहीं देगा ADVICE देगा, ठीक है यह क्या है, सलाह देगा अपनी ओपेनियन आपको बहताएगा कि आपको इस करनीशन में यह करना चाहिए, आप हार मत मानो अभी यह सब समझ लीजिए, अभी चिंटी मिंटो यह जो फोटो बनाया है इससे आपको समझा देंगे, उसके बाद आप नहीं भूलोगे फिर है, I need some advice मुझे, क्या है, मुझे इन advice की जरूरत है यानि कि मैं बहुत ज़्यादे disappointed हो गया हूँ मतलब आपको अपनी friends का या फिर जिससे भी आपके opinion आप सेटिसफाई हो उससे आपको होगे, कि I need some advice मुझे, या फिर I need your advice मुझे तुम्हारी सलाह की जरूरत है ठीक है, तो वहाँ पर यह एडवाइस नहीं रहेगा यहाँ पर advice रहेगा, ADBICE मुझे बहुत अच्छे अच्छे सलाह देगे, यह होगे, एडवाइस एडवाइस, आपको अपनी opinion बता रही है वह सलाह दे रही है कि इस condition में आपको इसी चीजों से आगे move on करना चाहिए ठीक है, यह हो गया advice, advice as a noun आप सलाह होता, फिर advice, सलाह देना, नसीहत देना, यह वर्व काम करेगा, वर्व मैंने क्रिया, ठीक है, advice means to give information, यहाँ पर क्या था सलाह, आप मांग रहे हो सलाह, सलाह कोई अपनी opinion दे रहा है, क्या करना चाहिए, यहाँ क्या है, advice means to give information, आप किसी को कोई information दो, he advised her to the doctor, उसने किस क्या किया, उसने उसको डॉक्टर के मतलब तुम डॉक्टर के पास जाना चाहिए, ठीक है, उसका advice दिया, my father advised me to study for exams, मेरे पापा ने मुझे advice किया, मुझे सलाह दिया, कि तुम्हे पढ़ाई करना चाहिए, फॉरिजा मतलब परिच्छा के लिए, ठीक है, नहीं समद में आया, अब चिंटु मिन्टु से समझते हैं, यह है चिंटु, ठीक, तो यह जो चिंटु है, यह मिन्टु जाक कहता है, यह मिन्टु, üz जाक कहता है, हमें ने advice देता, तो यह कहेगा, यह advice कहेगा, यह क्या कर रहा है, यह क्या कर रहा है, बताए, यह opinion मांग रहा है, इसके पास एक condition है, समझ में नहीं आ रहा है, कह रहा है कि ये मिंटू भाईया हमार भैसिया बिर्मा गई लिया हम का करीं तो ही कहेंगे ओ भैसिक बार इंतों प्याश्डी किये हैं इट्स माई प्लेजर तब यह जो एड़ वाईस देंगे इसको यह देने का काम कर रहे न तो यहां पर एड़ वी आई ऐसी समझें यह मांग रहा है एक सिच्वेशन में किसको क्या करें समझ में नहीं आ रहे इसकी भैसिया बिर्मा गई है तब यह मिंटू से कहेंगा कि मार भैसिया बिर्मा गई लिया आपको एड़ वाईस दे दिजी एड़ वाईस नहीं एड़ वाईस और जब मिंटू भाईया जो यह क्योंकि यह वर्व हो रहा है वो बता रहे हैं सला बता रहे हैं ठीक है अब समझ गया आप लो ठीक है ऐसे कोई भी चिंटू मिन्टू महिमा सीता गीता मालीजे सीता है कि यह सीता यह गीता यह इस बार के बोर्ड एक्जाम में फेलो चुकी है ठीक है और यह यह से बड़ी है इसकी सीनिया है यह बहुत ही मतलब टैलेंटेड है तो यह सीता जाके कहेंगे यह दी दी हम फेलो गई लिए हम का करी कुन्हों एडवाइस दा तो यहां पर एडवाइस ठीक है सलाह मांग रही है यह सलाह